हेलो अवरिवान वेलकम टो माई चैनल देखिए फ्रेंड्स आज मैं टू कलर से आपको बहुत प्यारा सा डिजैन बनाना सिखाऊंगी यह एक चुन्ने मेरे पास मल्टी कलर की है और एक मेरे पास प्लेन है आप चाहो तो दोनों मल्टी कलर की भी ले सकते हो दोनों प्लेन भ अट के बना सकते हो और आप इसको अध़ाrows चैनल भी बना सकते हो मतलब बहुत सारे कालर भी आप इसमें यूज कर सकते हूँ तो देखे इसके लिए मैंने यहां पे साथ नंबर के निडल्स का मैंने यहां पे यूज किया है और सबसे पहले हम इसमें फंदे डाल लेंगे यह देखे फ्रेंड्स फंदे में बिल्कुल है आपको सिंपल तरीके के आपको इसमें बताऊंगी एक हम इसमें सिंपल ऐसे 6 7 8 9 10 11 12 13 14 मैं इसमें फ्रेंट 14 फंदे में इस कलर के डाल लूँगे और देखिए पहले आप किसी कलर के भी डाल लिएगा क्यूंकि हमारी कलियों का कलर चेंज होता रहेगा आप सबसे पहले हम इसकी कली बनाएंगे तो सेकिंड वाली कली हमारे इस कलर की बनेगी तो आप कोई भी उपर नीचे कलर आप इसमें डाल सकते हो देखिए इसकी भी मैंने एक नोट लगा ली एक दो तीन चार पांच छे और साथ उपर हम साथ फंदे डालेंगे फ्रेंड्स जितने नीचे हैं उसके हाफ हम उपर डालेंगे और जो उपर होगे उसके डबल आप नीचे डाल लिएगा अब देखिए बेसिक रो है हमारी फस्ट रो जब हम इस तरीके से फंदे डालते हैं तो इस रो को बहुत ही आराम से हम बनाएंगे देखिए सारे इफंदे हमने इसमें बना लिए अब देखिए इसको हम ऐसे कर लेंगे और इस पती को भी हम लपेट लेंगे और इसको हम इस साइड ऐसे क्रोस कर लेंगे और यह हमारा ऐसे नीचे से आजाएगा यहाँ पर बीच का गैप खतम हो जाएगा यह देखिए फर्स्ट रो है इसलिए हम इसको बहुत ही आराम से बनाएंगे तो हमारा फंदों के बीच में गैप बन जाएगा बड़े आराम से आप हाथ रोक के इस रो को पूरा करिए यह बेसिक रो है अभी हमने इसमें डिजाइन स्टार्ट नहीं किया है और अगर आपको फंदे डालने आते हैं तो आप अपने हिसाब से भी फंदे डालिए यह मैं बिगनर्स के लिए बता रही हूं जिसको फंदे भी डालने नहीं आते तो उसके लिए यह फंदे बहुत ही आसाना है धिए जिस से हमने नोट लगाई थी इसको भी हाँ बना लें देखिए पलट लेंगे यह हमारे सिधी साइड है तो सिधी साइड छो स्काह machines को बनाएंगे और यह जो नोट लगाई थी कि हमने जो इसकी छोटी सी पट्टी बची हुई है इसको हम इसी में रैप कर लेंगे अब उपर हमारा यह बहुत ही जल्दी जल्दी बनके कम्प्लीट होगा दो रोव हमने उल्टी साइड से सीधी साइड से बेसिक रोव बना ली हैं चाओ तो आफ फस्ट रोव से डिजैन भी स्टार्ट कर सकते हो लेकिन हमने बेसिक रोव बनाई है इसके बाद हम अपना डिजैन स्टार्ट करेंगे अब देखे, सीधी साइड से आपने हर बार क्या करना है, जो जिस कलर का फंदा होगा, उसी कलर से बनाना है, इस पट्टी को पीछे कर देंगे, और पीछे से ये पट्टी आगे लेके आएंगे, क्रोस करके, इस चीज का आप द्यान रखिएगा, पट्टी को क्रोस करना है, आप देखिए आप यहां से हमारा डिजन स्टार्ट होगा देखिए फर्स्ट फंदे से ही हम ऐसे लपेट लेंगे एक फंदा हमने बढ़ाना है तुर लपेट लिया और यह देखिए यह हमारे दो फंदे हो गई दो ज्यान से देखिए तीन 4 5 6 और 7 7 फंदे हम यह बनाएंगे क्योंकि 7 दाली थे हमने फंदे 7 ही हम बनाएंगे एक फंदा हम इसको पटी को ऐसे कर लेंगे और पटी को ऐसे कर लेंगे इसमें कन्वर्ट कर देंगे एक फंदा और पूरी रोह हम ऐसे ही बनाएंगे लास्ट में दो फंदे हम छोड़ देंगे एक और दो फंदे छोड़ दी पट्टी को पिछे की साइड गुमा दिया अब यह सीधी साइड है सीधी साइड से जो जैसा है हम वैसा ही बनाएंगे फस्ट वाला उतार लिया और इस पूरी रोह को में कम्प्लिट कर देखी एक बार देख लिए जी आप यहां से पट्टी को देखे आएंगे और यह हमारी जालर के फंदे हैं यह भी हम बना लेंगे यह देखे पलट लेंगे एक बार फिर से देखे फिर से हम अपना फंदा बढ़ाएंगे लपेटेंगे एक फंदा हमारा यहां पर बढ़ गया यह दो हो गए तीन चाल पांच छे और यह साथ साथ फंदे होगे एक हमारा यह फंदा हम इसमें कन्वाट कर लेंगे यह देखे दो फंदे हमने बढ़ा लिए तो फ्रेंड मैं यहां पर पांच फंदे और बढ़ाएंगे और जो चोदा फंदे मैंने डाल ले हैं इनको मैं दो दो करके छोड़ दूँगे आप देखिए ये मैंने 2-2 का पेर बनाया है अगर आपको बड़ा बनाना है तो आप यहाँ पे 4-4 का पेर भी बना सकते हो 3-3 का पेर भी बना सकते हो उसे हिसाब से आप फंदे सेट करिएगा ये देखिए 2 फिर से मैंने छोड़ दिये और पूरी रोकों मैं ऐसे ही बनाके complete करूँगी जो जिस color का है तो friends मैं यहाँ पर दो फंदे बढ़ा लिए 5 और बढ़ा लिती हूँ फिर मैं आपको आगे का दिखाऊंते देखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 बार मैंने यह दो दो करके फंदे छोड़ दी है आपको अलग से दिखाई देंगे और यह देखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 यह हमारे बढ़े हुए फंदे जो हमने यहां से एक एक करके बढ़ाया है और यह साथ फंदे हमारे जालर के हैं जो हमने नीचे से ही डाले थे तो अब देखिए हमें क्या करना है इस सारे फंदे हम बंद करेंगे द्यान से देखिए दो का एक किया वापस डाल लिया एक फंदा हमने गटा लिया यह देखिए दो तीन चार पाँच छे और यह सातवा फंदा हम इस कलर से गटाएंगे अब हम इस कलर के जालर बनाएंगे तो द्यान से देखिए एक दो और इसको भी हम ऐसे साथ साथ लेंगे तीन चार पाँच छे और साथ यह साथ फंदे हमने वापस जालर बाले जो हमारे थे वह हमने यहाँ पे ले लिये और यह चोदा फंदे अब हम इस कलर से बनाएंगे तो हमारा कलर इस रो में चेंज हो जाएगा और जो नीचे हमने दो दो करके फंदे छोड रखे हैं वो भी हम इस रो में बना लेंगे यह देखिए जब भी आप कलर चेंज करो तो आप इसी तरीके से कलर चेंज करिएगा यह सारे पंदे हम बना लेंगे यह देखिए कलर हमारा चेंज हो गया है आप देखिए हम क्या करेंगे फर्स्ट वाले को आप इसको कमी बनाना अब देखिए फ्रेंड जब भी आप साड़ी और चुन्नी से बनाओगे तो आप इने इसमें ज्वैंट कैसे लगाना है वो आप देखिए लिजी एक बार दूसरी पट्टी लेंगे इसके अंदर रखके हम उसको ऐसे रैप करतेंगे और सीदी साइड से ये रोव ऐसे ही बनानी है जैसे हम बनाते आई हैं जो जिस कलर का होगा उसी कलर से हम ये बनाएंगे बहुत सुंदर लुक आएगी इसकी आप इसको साइज में आपको जितना भी बड़ा बनाना है आप उतना ही बड़ाई से बना लीजिए यह देखे इसको पिछे कर देंगे पिछे से दूसरी पट्टी आगे लेके आएंगे और यह साथ फंदे हम इस कलर से बना लेंगे यह देखे जब भी हम इस तरीके से बनाते हैं तो हमारा देखे आप बिल्कुल भी गयप नहीं आता यह देखे जैसे सुई से सील रखा है ऐसी हमारी फिनिशिंग के साथ यह बनेगा तो देखे एक कली हमारी बनके कम्प्लीट हो गई है फिर से आपने ऐसे ही रिपीट करना है यही से हम अपना फंदा बढ़ाएंगे यह देखे लपेट लेंगे लपेटने से ही हमारा फंदा बढ़ गए यह सबसे आसान तरीका फंदा बढ़ाने का दो हो गए तीन चार पांच छे साथ यह फंदा पट्टी को हम इस साइड ऐसे कर लेंगे ऐसे बनाएंगे तो अपने आप यह क्रोस हो जाएगी देखे यह हमने इसमें आप एड कर लिया कनवर्ट कर लिया और पीछे हम जैसे हमने पहले छोड़े थे दो दो फंदे हम छोड़ेंगे तो इसी तरीके से आप इसको बनाएगा लास्ट रखे एक और दो दो फंदे हम छोड़ देंगे और मैं यहीं से वापस से मुड़ जाओंगे तो बैसे बना लेती हूं फ्रेंड्स थोड़ा सा और बनाके फिर मैं आपको दिखाऊंगी कि इसकी लुक कैसी आई है इसे कंप्लीट कर लेती हूं मैं यह देखिए एक बाद दूसरी क्ली को भी देख लीजी यह मेरी कंप्लीट हो गई है यह देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ साथ बार मैंने फंदे छोड़ दिये हैं साथ फंदे हमारे बढ़ गई हैं आप देखिए कि यह बीरर्स के लिए बता रही हूं फ्रेंड्स दो का एक कर दिया एक फंदा हमने गटा दिया यह दूसरा गटा दिया तीसरा यह चोथा यह पांचमा यह छटा फंदा और यह हम इस कलर से गटाएंगे साथ मा फंदा और एक हमारा यह हो गया दो जहां से देखिए तेन एक बार फिर से देख लिए फ्रेंड्स हमें इसमें जॉइंट है कैसे लगाएंगे यह मेरे पास चुन्नी है चुन्नी की छोटी छोटी पटियां है अगर आप साड़ी से बनाओगे तो साड़ी की लंबी लंबी पटियां बनेंगी तीन ऐसे पकड़के रखिए इसको चार पांच छे और इसको सोरी मेरा पीछे रह गया इसको आप ऐसे साथ साथ ले के आईएगा जैसे हमने यहाँ पे निचे देखिए यह साथ साथ लिया था तो यह साथ फंदे मेरे इस कलर के हो गए अब फिर से जैसे हमने स्टार्टिंग की थी वो इकलर हमारा आगया और यह पिछे के चोदा फंदे में इस कलर से इस रो में हम यह तो दोकर के फंदे छूट रखे इनको भी बना लेंगे और अपना कलर भी इसमें लगा लेंगे आप इसमें और कोई कलर भी लगा सकते हो हर एक कली अलग अलग कलर से भी आप इसको बना सकते हो अब मैं इसको complete करके आपको final look दिखाऊंगी इसकी कि ये बनने के बाल कैसे दिखाई देगा बहुत सुंदर इसकी लुक आएगी पूजा कासन बनाना हो तो आप इसको बड़ा बना दीजिए ये देखिए अब फिर से हमारा color इसमें set हो गई है इसे तरीके से हम ये बनाते जाएंगे तो बहुत सुंदर इसकी look आएगी तो मैं इसे complete कर लेती हूँ फिर मैं आपको दिखाऊंगी बनने के बाद ये देखिए बनने के बाद इस तरह से इसकी look आई है तो friends अगर आपको पसंद आया है तो please इसे like कर लीजिए चैनल पे नए हो तो subscribe कर लीजिए bell icon को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी नए वीडियो का notification आपको सबसे पहले मिले तो मिलते हैं next वीडियो में नए design के साथ Thank you झाल